तो बूर्णिंग स्टूरेंट्स आज हमारा मैक्स का फस्ट लेक्चर है तो सबसे पहले में थोड़ असा एक तो आपको पॉइंट डिसकस करना जाता हूं मैथड ओफ लर्निंग तो मैथड का पीरेट स्टार्ट करने से पहले देखें एक आपको पॉइंट डाता हूं दिए ओनली वे तो लर्न मैथमेटिक्स तो देखें मैथमेटिक्स को सीखने का मैथड का सीखने के लिए आपको डू मिस करना पड़ेगा आपने लोबर क्लासिस से आपको बोर टीजरों ने कहा होगा कि मैथ करके देखो करके देखो बटाप करके देखते तो टैंथ में आप होगे वार्च से तो फर्स्ट कंसेट आपके माइड भी होना चाहिए ती ओनली वे तो जीजर आपका टौपिक है अचैनल टौपिक इस चक्तर इस पोडिनेट जमेक्री तो गोडिनेट जमेक्री आपने ओरेडी की उलिया है शांत में फ्क्राट्य तो फ्क्रास में आपने यह बेसिकन सब्किया था सब्सक्राइब करते हैं फिर आपने इसमें पॉइंट प्लोट किये थे जैसे सब्सक्राइब करते थे तो यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे डिस्टैंस बिट्विन टूप पॉइंट पॉइंट यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे डिस्टैंस बिट्विन टूप पॉइंट तो वह हमारा सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब तो जैसे आपके बास कोई दो क्वाइट्स हैं पी इज एक्स वन वाईब को अब इस इतने भी पॉइंट होते हैं एक्स वाई की फोर्म में पेर होता है तो फॉर्स्ट पॉइंट आपका पी यह हैं एंड सैंड वाईज एक्स तुवाई इस इस तो इस दोनों के बीच का करना है कि पी इसे क्या हो तरफ का इस तो फोर्म आपका है दिनोर्टिट वाई पी इस इस दोनोर्टिट वाई एक्स वाई इक्स टू एक्स तू मिनस एक्स वन whole square plus y2 minus y1 whole square अब x1 y1 जो है ज़रूरी दिखी first वाड़े लेना है किसी एक point को x1 y1 ले लेंगे second को x2 y2 लेंगे x2 में से x1 minus करना है और y2 में से y1 minus करना है simple सी बाद first वाड़े value में से first minus करनी है और second में से second minus करनी है ठीक है चाहिए आप first इसको ले लो चाहिए आप first इसको ले लो तो first में से जो भी आपका coordinate point है first जो अब सीफा value आप सीफा में से अब सीफा minus करेंगे ordinate में से ordinate minus करेंगे दोनों को minus करके whole square फिर बीच में plus y की जो value जो उनको भी minus करके उनका square और उस पूरे के उपर complete square root दोबारा सुन्ने distance between two points जो है दो points even होंगे हम किसी भी एक value को x1, y1 ले ले लेंगे दूसरे को x2, y2 जो जर्णल form आपकी जो है अभी आपको दाई points की जर्णल form होती है xy, first value always x होता है तो first में से first minus second में से second minus minus करने के बाद scale लेंगे then उनको एड करेंगे जो total value आपको पर scale लेंगे, scale roots होगे जैसे example आपका question है find a distance between a is a 3, 5 and b is a 6, 9 distance point करना है तो किसी भी एक point को कहले लेंगे x1, y1 तो हमने इस value को ले लिया x1, y1 और second को score कर लिया x2, y2 a, b का distance क्या रहेगा a, b is equal to scale root sorry firstly क्या करना है आपने first value में से first minus करनी है 6 minus 3 means x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 means second number में से second minus करना है यह x1, y1 में अगर कोई इंफ्यूज हो रहा है तो आपने क्या करना है simple method first value में से first minus करो उसका scale ले लो second में से second minus करो उसका scale ले लो और उनको add करने के बाद total scale हो तो 6 minus 3 9 minus 4 9 minus 5 4 whole square 3 square is 9 and 4 square is 16 whole square root this is root 25 and root 25 is 5 तो यह आपका a से b का distance जो है क्या आगया 5 आगया तो आपको पोरना यार रखना है पोरने में x1, y1 था यह compressor ही नहीं आपको दोबाराद आदो कि first को x1, y1 लेना है किसी में एक को x1, y1 second को x2, y2 तो first में से first minus second में से second दोनों का scale उनको add करक्कित आ लेने आपने scale clear second example is second question ऐसे a is 4 minus 3 and b is 2 5 तो a से b का distance का आई आपका a b distance is equal to x1, y1 इसको ले दो या उसको ले दो तो है आपने x2 इसको ले लिया simple meaning first में से first minus करना है 4 minus 2 whole scale plus second में से second minus करना है तो this is minus 3 minus 5 whole scale complete scale 4 minus 2 is 2 plus minus 3 minus 5 minus 8 whole scale so this is a 4 plus 64 whole scale root this is a root 68 so this is square distance 4 now next question इसमें जो questions के टाइप है आपके एक्जाम में आ रहेके सबसे फस्ट आपका टोपिक है कि टाइप्स ओप ट्रेंगल आपने ट्रेंगल सेक करनी है कि कि इस टाइप्स टाइप्स ओप ट्रेंगल है तो ट्रेंगल के टाइप आप सभी मों बता होगा ट्रेंगल फॉर्म्ड भाए कोडिनेट्स अर इपन आपने एक किस टाइप की ट्रेंगल है चैनल आपको कता है , scalar means if all sides are unequal ईपीडेर लिजमेंश मेंश मेंश इडिमीश मेंश तू साइड आइकवल एक्विडेरल मेंश जिसमें और त्री साइड उपल हूं यूनित है, इस इज यूनित, इस इज ज ज आपको इनकी A, B, C अगर हमें ट्रैक्डल लिया है, तो इनकी साइट्स का डिस्टैंस बताऊने चाहिए, तो A, B, C, D गीवन है हमें, हम क्या गरेंगे जैसे फर्स्ट क्रॉश्न में, A गीवन है, B गीवन है, C गीवन है, तो पहल 4-1 square, प्लस 4-2 square, République solve करो, 5-1 square, plus 2 square,। this is 16 प्लस 4, फोल अन्डरूट, this is root 20, similarly, चीवन है, अब A से B का निश्यां के चैने करेंगे इसे सी करेंगे तो फोर ना किसा प्लाई होगा भीजी पे तो वीजी है वाए इस फरस्ट में से फरस्ट मार्स करना है तो मिया करेंगे जो बड़ा नंबर बड़े में इसे छोटे बड़ा- कर देंगे ताकि माइनस की प्रब्लम ना आए तो यहाद देगा आपका 5-3 स्केर प्लस 8-4 यह कमक्रसरी नहीं है कि पहले किसका फस्ट नंबर लिया तो इसका भी यही फस्ट ले रहा है तो हम क्या करेंगे बड़े नंबर में से चोटा माइनस कर लेंगे तो इसमें एक्सओं बड़ा था एक्सकी वड़िवड़िए तो इसको पहले ले लिया मादम इस पॉइन में वाई की वैयर्य रहा है तो वाई को पहले दे लिया इसको बाग में देंगे तो सोलो करेंगे यह क्या आजएक आपका 5-2 5-3 2-2 स्केर 8-4 4-4 स्केर 4 स्केर रूट तो यह भी होगया, B C find होगया, A C find रवना है, A C पर कौर न वग़ादेंगे, A C में पी वखें, ए 3 greater है, 3 में से 1 minus, first value में से 1 minus, 3 minus 1 square, plus 8 minus 2 square, 8 minus 2 square, तो यह की आएगा आपका, 3-1, 2-square plus 6-square whole-square root 4 plus 36 root 40 तो एक इस टाइप की ट्राइंगल है कि यह आपका value root 20 है यह भी root 20 है बट यह root 40 है तो यहाँ पर क्याक्रिंग फुजन लिखुता है इस पर दो साइट्स एक्वल है तो एर AB is equal to BC but not equal to AC तो किस टाइप की ट्राइंगल होएगी therefore ABC is a Iso-Scalar तो यह आपकी Iso-Scalar ट्राइंगल है तो यह हमने Types of Triangle है तो द्वारा देख ले Firstly हमें Distance 4 ना पता होना चाहिए So first version दो आएगा simple Point Distance between 2 points Second हमारा topic है यहाँ पर Types of Triangle तो कितने टाइप के Triangle होते हैं Simply जो हमें पता है Scale-Nal, Iso-Scale, Equilateral, Right Angle Triangle तो यह चेक करने आएगे कि किस टाइप का Triangle ना सकता है So Triangle किस पर डिपादे करते हैं यह Sides पर वैसे Angles पर भी डिपादे करते हैं बट जो हमारा अब यह Concept है यह Distance, Forna, which Distance पर इपादे करता है कि इनकी Sides का Distance क्या है हमने पहले A से B का Distance लिया फिर D से C का Distance तो क्या आया इसमें किसी दो साइट स्क्वेल पर सेम आगी है It means it is the Iso Scales Link क्या है